स्वागत दोस्तों इस नए वीडियो में इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे एट पे कमीशन के बारे में जिसके बारे में एक लेटर सरकुलेट हुआ है जिसका पंकज राई चौधरी में जवाब दिया है तो उस हिसाबसिलों को यह लग रहा है कि एट पे कमीशन 32. uh will the ministry javed ali khan ji na poochha hai will the minister of finance be pleased to state whether the government has not considered para 1.2 to contain in seventh central pay commission report which recommended that pay matrix of center government employees may be reviewed periodically without waiting for long period of 10 years on the basis of acquired formula if so whether government would constitute its cpc in view of the highest inflation last 30 years and the constitution of seventh commission the last in year 2013 if so the details thereof if not the reason thereof the pilot question cancer the government has not considered this issue which according to the approval of the revision of pay and allowance based on the seventh central pay commission and no such proposal is in the consideration with the government for constitution of the eighth and its central pay commission to the central government of employees चलिए एक्स का कहना ये है कि आठ्वां वेतनायोग के बारे में कोई भी मामला किंद सरकार के पास विचारा धीन नहीं पॉइंट ध्यान में रखिएगा उसके पीछे चलते हैं आठ अगस्त वाले लेटर में यही यही सवाल किया था स्री दीपक बैज और स्री जनार्दान सिंग सिग्रिवाल ने विदर दे गौर्वर्मेंट प्रपोसे इंशोर टामली कंसिशन रमेट उनका जवाब था उनका जवाब था उनका कहना था इंक्रिमेंट देते हैं और हर शे मैंने पर हम मागाई बत्ता बढ़ाते हैं फिर उसके बाद एक और लेटर था इन दोनों के पहले दो अगस्त को जिसे नारायन भाई जेठवा जी ने पढ़ा था जेठवा ने राठवा जी ने with the Minister of Finance to be pleased state whether it is a fact that government is considering not to constitute its central pay commission to revise salaries allowance and pension of central government employees and pensioners to spinonka no sir if so does not arise uskai badanon kaha same para 1.22 had recommended that the matrix be reviewed periodically without waiting for the long period of 10 years it can be reviewed and revised on the basis of a croyd formula which takes into consideration the changes prices of the commodities that constitute a common man's basket which the labor bureau at shimla reviews periodically it is suggested that this should be made on the basis of revision of that matrix periodically without waiting for another pay commission इनों लेटर को जरा हम लोग अपने इसाब से व्याख्या करते हैं पहला लेटर यह उसके बाद पेपर माने लगाए आयोग लाने की कोई विचार नहीं चलता है जो 25 जुलाई का लेटर कहता है उस लेटर में अधिकी जब आप सवाल करते हैं तो आपके प्रशन के हिसाब से आपको उत्तर दिये जाते हैं तो सवाल कहता है कि क्या आठवा वेतन आयोग का कोई प्रस्ताव के इंद सरकार के पास है जवाब मिलता है आठवे वेतन आयोग का कोई इस प्रकार का विचार सेंट्रल गवर्मेंट कमचारियों के सैली बढ़ाने के संबंद में एक एक दोजार चोबीस से इंप्रिमेंट हो रहा है नोट अंडर कंसेडरेशन लेकिन वही दो अगस्त को क्या पूछा गया है कि क्या केंदर सरकार इस बात पर विचार नहीं कर रही है कि आठवे पे कमीशन जो केंदरी करमचारी और पेंशनर को भत्ते महगाई भत्ते सल्ली बढ़ाने को लाया जा क्या विचार नहीं कर रही है लाने का विचार कर रहे है क्या केंदर सरकार आठवे पे कमीशन को नहीं लाने का विचार कर रही है तो यह जो आया है मैं बताना चाहूंगा para 1.22 इन सब के बीच में रोकते हुए para 1.22 एक्रॉइड formula क्या है एक चीज गही थी 7th पे कमीशन में स्वी मानेनी एक माथुर जी ने जो कमीटी के धक्ष है उन्होंने एक्रॉइड फार्मॉइला का स्टमाल किया कौन थे एक्राइब एक्राइब जो बिटेन से आये थे भारत में भारत माने के बाद कई दिनों तक काम किया था उन्हों डॉक्टर थे और निट्रीशन पे संतुलित अहार पे उन्होंने पुस्तक लिखी थी यानि किताब लिखी थी उन्होंने उसकिताब में उन्होंने ले इसका भी फॉर्मूले को आधार बनाया 7th Pay Commission ने और माने निया हमारे एके मातोजी ने उसके बाद उसके बाद उन्हों ने कहा कि एक हास्यास्पत बात लगता है कि आप ए कॉलोनियल सिस्टम में उपनिवेशवाद की सिस्टम में उपनिवेशवाद के परिस्थति में रह कर रह रहे हैं लोगों को जिने आपने गरीब बनाया है याने प्रभी बात करेंगे अतना लुटा गया है अहीं और आप को घ्यानी कहते हुए 128 लिखते हैं कि 180 वर्ग फीट में शहर में चार व्यक्ति अपना जीवन व्यतीत कर सकते हैं यानि खुद ब्रिटन से आए भारत में करोड़ों के लंबे चोड़े हजार विकर के बंगले में रहे होंगे कई नोकर चाकर सेवकों साथ और शहर के लोगों के लिए हो कहते हैं कि 180 वर्ग फुट में रह सकते हैं यहां का खाना का इस्थिती बहुत खराब है यहां के खाने उतने अच्छे दरजे के नहीं इसलिए हमारे पुस्तक का अनुसरन कि आ जाए ताकि 26 कैलरी हमें प्राप्त हो तो उनसके आने से पहले हम बुरे स्थिती में खायर यह चर्चा का दूसरा भी से बाते बढ़ जाएंगी हैं दूसी तरह बहक में आ जाए इसलिए पॉइंट पाता है उसी एक क्रॉइड फॉर्मूले का इस्तमाल किया शायद हो सक सब्सक्राइब करेंगे लोगों को हमारे हाँ विद्वग्य और विद्वान ना मिले हो हम हमेशा पश्च्रम के तरफ देखते हैं और यह सोचते हैं कि वह हमसे जादा विद्वान यह भी डिफरेंट टॉपी के छोड़ते हैं तो उनके फॉर्मूले का इस्तमाल करते उन्होंने बनाया और उस हिसाब से उन्होंने यह फॉर्मूला का इस्तमाल किया इन वही एक फॉर्मूला के तहट सब्सक्राइब करते हैं कि महागाई भथता और अन्य चीजें बढ़ने से जो आपके बास्केट में हर चीज एक तरह से उपलवज ना हो पाए महागाई ब दस साल के लंबे अंतराल का इंतजार ही करें तभी पे कमीशन लाए यह बात उन्होंने क्लियर कट कहा था लेकिन हमारे यह आदत है करमचारी के अच्छे चीजों को दरकिनार करते ही वे जो चीजे सरकार और प्रशासन के हित में रहती है उन्हें पहले लाया जाता है करमचारी उपर विशेस रूप से तो उसमें उन्होंने कहा कि दस साल का इंतजार ना किया जाए और लेकर आजाए वैसे अगर आप देखिए बैंक में चार साल पर वेजरिवीजन होता है और वित एरियर उनको पेमेंट किया जाता है बट यहां पर यह हुआ कि नहीं भई दस साल से पहले भी। पेमीशन लाया जा सकता था। उनका इस्तमाल उनोंने नहीं किया, खैर कोई बातिए तो इन तीनों लेटर में यह कहना है, दो अगस्त कहता है कि नहीं ऐसा कोई मन में विचार नहीं है सरकार के कि व tiers-पेमीशन नहीं लाएगिए. आठ अगस्त कहत जाता है कि अभी ऐसा कोई प्रस्ताव है जिसके हिसाब से एट पे कमिशन आगा तो अभी विचारा धीन नहीं है सेम चीज को 25 जुलाए 2023 के लिटर में दोहराया गया है कि एट पे कमिशन का अभी कोई प्रस्ताव विचारा धीन नहीं है तो निश्चित रूप से धाई साल सरकार चाहे तो छे महने में कमिटी कंस्च्यूट करके एक पे कमिशन का रिज़र दे सकती है तो आपके पास धाई साल में से कम से कम दो साल तो ही वो चाहे तो छे महने बाद एक महने बाद कल परसो कभी भी कर सकती है उसके लिए कोई निश्चित ने धाई समय नहीं कि नहीं है अभी भी हमारे consideration में considered किया जाएगा क्योंकि लोगों को यह सोचना चल रहा था कि 50 जैसे महाई बढ़ जाता है और फिर जनुवरी में भी भवान की लिया से 4% बढ़ादे सरकार तो 8% जैसे ही 50% का महाई बढ़ता होगा तो उसे basic से merge करके एक नया basic तयार किया जाए पे कमिशन ऐसा विचार था या नहीं यह तो पता नहीं लेकर इसे विचार के बारे में लोग सोच रहे थे उसकी कोई अभी तक पुक्ता जानकारी नहीं है फिलाल performance यह भी कहा जा रहा है कि देखिए performance के हिसाब से हम सली बढ़ाने के बारे में देख रहे हैं रेटिंग के तेरी व्याख्या इतनी लेटर को एक साथ मर्ज करके बताने की वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शर्ण सब्सक्राइब करिए धन्यवाद